नमस्कार, आप देख रहे हैं India News का डिजिटल चैनल इन खबर और हम बात कर रहे हैं भारत के वेस्ट इंडीज़ दौरे के बारे में। जी हाँ, भारतीय टीम वेस्ट इंडीज़ दौरे पर गई है। भारतीय टीम ने तीन जीरो से टी ट्वेंटी सीरीज पर कब्जा कर लिया और आज भारतीय टीम अपना पहला ओ डी आई मैच खेलेगी। तो इसी विषय में चर्चा करने के लिए मौजूद है मेरे साथ मेरे सहयोगी आशीष। तो आशीष, बात करेंगे पहले ओ डी आई के बारे में। अगर जैसे देखा हमने, टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीज़ में काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन करके दिखाया है।
जी
जैसे तीन जीरो से बिल्कुल क्लीन स्वीप कर दिया, वेस्ट इंडीज़ को कोई मौका नहीं दिया मुकाबले में। एक तरह की वेस्ट इंडीज़ जैसा लगा ही नहीं टी ट्वेंटी को देखने के बाद कि मुकाबले में है भी। तो आपको क्या लगता है कि अगर ओ डी आई में भी कुछ ऐसा ही हाल होने वाला है वेस्ट इंडीज़ टीम का?
देखिए, टी ट्वेंटी और वनडे फॉर्मेट में काफ़ी अलग फ़र्क होता है।
जी
पचास ओवर और बीस ओवर के गेम में अंतर होता है।
जी बिल्कुल।
वेस्ट इंडीज़ टीम में कुछ खिलाड़ी वापस आए, केमार रोच जिन्होंने वर्ल्ड कप में भारतीय टीम के खिलाफ अच्छी गेंदबाजी की थी, क्रिस गेल वापस आए, तो कहीं ना कहीं टीम पे थोड़ा फ़र्क पड़ेगा।
जी।
और फिर भारतीय टीम का भी जो पलड़ा है वो थोड़ा भारी है, क्योंकि मोहम्मद शमी की वापसी हुई है।
जी जी
बुमराह और धोनी को छोड़ दिया जाए तो जो टीम वर्ल्ड कप में थी वही टीम भारत की अभी वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ आज के मुकाबले में है।
जी
बस यही है कि बारिश ना हो, क्योंकि टी ट्वेंटी मैच में आपने देखा बारिश ने रुकावट डाली, हालांकि खेल शुरू हो गया, पूरा हो गया, खुदा ना खास्ता, लेकिन आज बारिश ना हो, मैच पूरा हो, भारत का पलड़ा भारी है और भारत आज का मैच फिर जीतेगा।
जी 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 आ, वहीं से हम मुकाबले को देखते हैं तो आपको लगता है कहीं आ, टीम को देखने के बाद टीम का गणित चेंज किया वेस्ट इंडीज़ ने, तो वो कहीं ना कहीं हावी होंगे टीम इंडिया पर?
देखिए, उनका होम ग्राउंड है और ज़ाहिर है जो टीम अपने घर में खेलती है तो कहीं ना कहीं विरोधी टीम पर भारी पड़ती है, तो थोड़ा बहुत उसका बेनिफिट उनको मिलेगा, क्योंकि अपने होम ग्राउंड में जब आप खेल रहे होते हैं तो आपको कंडीशन अच्छी तरह पता होती है, मैदान का जो मुआयना होता है वो आपको पता होता है, पिच किस तरीके से खेलती है वो आपको पता है।
जी जी बिल्कुल। जी जी
लेकिन भारतीय टीम इस चीज़ में काफ़ी कारगर है, उसे पता है कि बाहर जाकर कैसा खेलना होता है, किस तरीके से रणनीति बनानी होती है।
जी जी
विराट कोहली अच्छे तरीके से जानते हैं कि बल्लेबाजों और गेंदबाजों को किस तरीके से डील करना है गेम को लेकर।
और कैसे इस्तेमाल करना किसके खिलाफ।
बिल्कुल
और वहीं अगर देखा जाए आशीष, तो जो वेस्ट इंडीज़ टीम हो उसको एक फ़ायदा काफ़ी ज़्यादा मिलेगा इस मुकाबले में, वो है I P L का, क्योंकि उन्होंने वेस्ट इंडीज़ की पूरी टीम इंडिया में आकर I P L खेलती है।
जी जी बिल्कुल।
वो सभी जो इंडियन गेंदबाज हैं उनके खिलाफ उनको पता है कि वो कैसे बॉल डालता है। तो आपको लगता है कहीं एक तरीके से ये टीम इंडिया के लिए थोड़ा माइनस पॉइंट होगा ये?
देखिए, हल्के में तो नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मेरा मानना है चाहे वो वेस्ट इंडीज़ हो या ऑस्ट्रेलिया, कोई सी टीम जब आपके सामने हो तो आप अपने विरोधी को कभी भी हल्के में ना लें, क्योंकि उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है।
जी जी बिल्कुल।
पिछले टी ट्वेंटी की बात करें तो बीस रन पे तीन विकेट चले गए थे वेस्ट इंडीज़ की, लग रहा था कि सौ भी नहीं बना पाएगी, लेकिन पोलार्ड खड़े हो गए और फिर वहाँ से अंत में टीम एक सौ चालीस छियालीस तक बना गई।
जी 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 बिल्कुल।
तो उनकी बल्लेबाजी में संदेह नहीं है, कोई एक बल्लेबाज टिकेगा, स्कोर बन जाएगा।
जी
और वेस्ट इंडीज़ के ग्राउंड ऐसे हैं कि यहाँ लंबे स्कोर नहीं बनते हैं, ढाई सौ दो सौ में भी मैच फंसना शुरू हो जाते हैं।
जी बिल्कुल। तो आशीष, मेरा आपसे आखिरी सवाल यही होगा कि आपको क्या लगता है कि आज का मुकाबले में पलड़ा किसका भारी होगा?
देखिए, अगर हेड टू हेड की बात करूँ ओवरऑल वनडे मैचेस की इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बारे में, तो अब तक एक सौ सत्ताईस मुकाबले खेले गए, जिनमें से बासठ वेस्ट इंडीज़ की तरफ गए और साठ भारत की तरफ।
जी जी
तो बासठ मैच जो स्टार्टिंग की जीत थी तो उस ज़माने की वेस्ट इंडीज़ टीम थी दो हज़ार पहले से, बिल्कुल जो इतने दिग्गज खिलाड़ी ब्रायन लारा हो गए उसमें वो सब मौजूद थे।
जी जब ब्रायन लारा जैसे जी जी बिल्कुल।
लेकिन जो अभी का है तो पाँच मैच बेनतीजा रहे। तो करंट फॉर्म की बात करें तो भारतीय टीम अव्वल है, नंबर वन है ओ डी आई उसमें स्टेटस में, तो भारत का पलड़ा भारी है और जाहिर है आज का मुकाबला भी टीम इंडिया के पक्ष में रहेगा।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, जैसे आपने देखा आशीष का मानना भी है कि आज भारत का पलड़ा भारी होगा और भारत ये मुकाबला आसानी से तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ये मुकाबला जीत सकती है। वही अगर मैं आपसे विन परसेंटेज के बारे में बात करूं तो आज का जो विन परसेंटेज है वो भी पूरे पूरे तौर पर भारत के पक्ष में है। जी हाँ, तिहत्तर प्रतिशत जो है वो भारत को दिया गया और सत्ताईस प्रतिशत वेस्ट इंडीज़ को दिया गया है। तो कहीं ना कहीं साढ़े सारे जो आंकड़े हैं वो भारत की ओर इशारा करते हैं, यानी कि भारत की जीत आज निश्चित बताई जा रही है आंकड़ों के हिसाब से। बाकी मैदान है, गेम है, कुछ भी हो सकता है, कभी भी एक बॉल का एक बॉल में गेम पलट जाता है। तो देखते हैं कि मुकाबला कौन जीतता है, इस मुकाबले में कितना रोमांच हमें देखने को मिलता है। इस मुकाबले को लेकर जो भी अपडेट होगी वो लेकर मैं आपके बीच जरूर आऊँगा। फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल इन खबर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।